Hello everyone, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वाकत करता हूँ एक नई वीडियो और एक नई अपडेट के साथ में तेके market तो 3 वी को चुके market को पिछले वीक मंडे और टूजडे को थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली थी stock market के अंदर बड़ेकिन 3 हफते से जो है continuously stock market bullish mode में है और chances हैं कि आपको nifty 50 18,000 points तक जाते विए देखने को मिल सकता है क्योंकि market जो आपको पता है कि 6 मेहने से लगातार correction में थी और इस बीच में बड़े-बड़े stocks जो थे वो गिरे पड़े थे लेकिन कुछ stocks ऐसे भी थी जो market गिरने के बावजूद भी एक अच्छे खासे returns को दे चुके हैं अब क्योंकि जिस stock की मैं बात कर रहा हूँ उसको लेके मैंने अलड़ी बहुत पहले recommendation दी थी लगबलब डेड़ महीने पहले 26 रुपे पे जब यह हो चुका था यह फिर भी बहुत सारे लोगों ने सिरफ उपर के लेल्स पे जाने के बाद stock को बाई के क्योंकि stock जो है वो टी प्लस टू कटेगरी में आता है और अब लग चुका है stock के अंदर lower circuit जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है share galactico corporate तो अब यह गिरावट कहां तक जाने वाली है short term investors को क्या करना चाहिए और long term investors को panic होने के लिए क्या बचना चाहिए stock के अंदर या फिर अभी उनको भी जो है दिक्कत हो सकती है इन दोनों चीजों के सवाल जो है इस वीडियो में आप लोगों को मैं आज देने वाला हूँ कहां तक गिरावट होगी इसकी बात करेंगे क्या support levels रहने वाले हैं और company को fundamentally भी थोड़ा सा जानने की जरूर कोशिश करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले आप मेरे channel पे नए है तो please channel को subscribe करके bell icon को press करके all पे select कर लिजे ताकि जैसे ही video upload हो description box में डाल दूँगा आप मेरे दोनों group से भी जूड़ सकते हैं अपडेट्स के लिए भी और queries के लिए भी तो galactico corporate की बात करूँ तो 4.96% का lower circuit second day आज फिर से हमें stock के अंदर देखने को मिला है क्योंकि Friday के दिन stock में lower circuit लग चुका था और आज जो 4 रुपे की गिरावट क असी रुपे तकीर जो rally दिखाई उसके अंदर continuously selling भी हो रही थी और continuously buying भी हो रही थी लेकिन एक चीज़ जो थी वो क्या थी कि stock में daily अपर सेकट नहीं लग रहे थी धाई पसंट, 3 पसंट, 4 पसंट, 5 पसंट कभी-कभी तो एक ऐसी range में daily stock में बढ़त जरूर मिल रही थी ज्यादा stock के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, बताऊंगा आप लोगों को, एक मेने के return की बाद करूँ तो 78 पसंट positive और अगर मैं 6 मेने की बाद करूँ तो 1481 पसंट के 6 मेने के अंदर positive returns है, अगर आप लोगों को यह लगता है कि यह stock सिरफ 70-80 रुपे का ही है तो ऐसे आपके गलत फैमी है क्योंकि company जो है दो बार bonus और split दे चुकी एक बार 2021 में और अब 2022 में जो stock split दिया है उसके अंदर जो है stock का 15 June को price 300 रुपे का था और 300 रुपे के बावजू stock company ने split दिया और just एक week के अंदर सबके bonus account में जो है bonus के जो shares से वो आ चुके थे तो उसके selling pressure देखें आप लगब लगब 72 लाग का selling pressure यानि कि 72 lakhs years selling order में देखने को मिल रहे हैं तो कहीं ने कहीं selling pressure जब तक कम नहीं होगा lower circuit खुलेगा नहीं तो गिरावट जो है अच्छी खासी stock में देखने को मिल सकती है stock आपको 50 रुपे तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता ह अगर आप risk ले सकते हैं तो stock को continue कीजिए अगर आप stock में risk नहीं ले सकते तो फिर stock को avoid कीजिए खरीदना कब है जब stock में गिरावट हो जाए और यह चीज कहीं थी मैंने और आज stock में lower second दूसरे दिन हमें देखने को मिल रहा है volume देखें सिरफ 324 shares का volume trade हुआ है वहीं अगर इसके company के fundamentals देखें तो market cap जहां 500 crore से बढ़के 1100 crore को cross कर चुका है क्योंकि 26 रुपे के असपा stock का जो price था जब उस time तो market cap जो stock का 500 crore के असपास था और आज market cap जो company का वो 1100 crore कर चुका है और अब lower second stock में लग चुका है 100 points को touch करते हो चल रहा था और अब 2 दिन के lower circuit के stock में जैसे ही लगे है वैसे stock का RSA level जो है 80 points से नीचे आ चुका है अब बात आते है कि long term investor को short term investor को करना क्या चाहिए तो short term investor क्या करेंगे जिन लोगोंने नीचे के लेल सुबाई कर रखा तो उनको panic करना की जुरूरत नहीं जिन्होंने 30-40 की range में बाई कर रखा है तो वो panic ना करें stock जो है ज्यादा जल्दी तना नीचे नहीं आएगा और जिन्होंने ऊपर के लेल सुबाई कर रखा है तो उनको जो है अगर loss book करना है तो वो करेंगे क्योंकि stock में जब खुलेगा circuit और circuit खुलने वाला लगबलबग 50 रूप के आसपास जो है हमारा पहला support level stock का निकल के आ रहा है क्योंकि daily 4-5 रूपे की गिरावट हो रही है तो obviously 75-75 रूपे पर stock trade कर रहा तो अगर 1.5 week भी stock में lower stock कर लग गया तो stock आपको सीधा 50 रूपे तक आते हुए देखने को मिल जाएगा तो पहला support आपका 50 रूपे के आसपास रहेगा और लेकिन दूसरी बात है कि जिन लोगों ने ऊपर के levels पर शौट टम इन वाइक करना चाहिए अगर वो चाहते है कि loss book करना है तो stock जैसे circuit ख बहुत अच्छे हैं company के अंदर जो holdings उनकी भी percentage और दूसरी बड़ी बात की अभी तक इसके quarter one के numbers भी नहीं आए हैं और एक और बात बता दू मैं आप लोगों को कि revenue जो अच्छा का सा जनरीट कर रही है company लेकिन जो resistance level थे देखे 93 रूपे तक की resistance level थे और अजब थर सपो में नहीं आए क्योंकि स्टोक जिस रफ्तार से भागते हैं उसी रफ्तार से stock market के अंदर stocks गिरते भी है क्योंकि जित हिसाब से returns देते हैं तो इस बीच में आप लोगों को करना क्या चाहिए कि सही time pantry लेनी थी जो मैंने बताया था डेड़ महीने पहले और डेड़ महीने ए अच्छी खाशी bullish rally जो है stock ने दिखाई भी और अब lower second तो देखे demand होती है stock की, कि stock एकदम से भाग नहीं सकता और एकदम से गिरी भी नहीं सकता अब एकदम से भागा था तो retrace करने के लिए जो थोड़ा सा जुरूर नीचे आएगा लेकिन bounce back आपको जल्दी ही stock करते हुए नजर आएगा, long term जिन लोगों ने नीचे के लज़से वाइकर रखा है, अब long term वाले करें stock को hold, बहुत लंबे time तक stock को hold करके चल सकते हैं, portfolio making stock है, और long term में आपको बहुत बढ़िया return जो है, ये stock दे भी सकता है, hold करके रखिए क्योंकि penny shares होते है, penny shares के अदर आपको पता risk बहुत जादा होता है, तो risk अगर आप carry forward करके चल सकते हैं, तो आप stock को भी carry forward करके long term के लिए बिल्कुल carry on करके चल सकते हैं, तो panic करने की situation नहीं है, तीनों चीजे बता द लेते हुए, एक अनुमान है कि 50 रुपे तक आपको support लेते हुए, galactico corporate देखने को मिल जाएगा, वहिए अगर इसकी performance देखे तो आप outstanding है, एक साल के अंदर 2000%, 6 मेने के अंदर 200%, 3 मेने के अंदर 975%, outstanding performance stock के अलड़ी एक multi bagger stock साबित हो चुका है, बहुत लोगों को नहीं पत लेकिन मैं आप लोगों के लिए ऐसे share हमेशा ढूंद के लाता रहता हूँ, वहिए अगर इसकी volume देखें, आप volume भी अच्छा का सा 10-12-13 लाग का, लेकिन दूसरी जो बड़ी बात वो यह है कि stock में जो selling pressure है, वो लग बलबक 70 लाग share से ऊपर का देखने को मिल रहा, अब इतनी बड़ी quantity, एकदम से अगर sell होगी, तो stock में उठने में तो आपको कम से कम dead crude shares चाहिए के buying order में, अब 70 crore का अगर share जो selling pressure है, उसको break करना है और अपर सरकेट लगाना है, तो अब बसी बात है उससे double buying pressure चाहिए, और इतना buying pressure एकदम से operator ही कर सकता है, लेकिन वो करेंगे नहीं अबी, क्योंकि stock अलड़ी peak पे था, बहुत सारे लोगों को मैं बारवार कह भी रहा था, कि stock और बड़ चल रहा, stock से निकल जाए, और promoter holding रहे, stock की तो 71% promoter है और 28% जो public है, तो long term वाले भी ध्यान रखें, और short term वाले भी stock में अगर low second ही हो रहा है अभी, अप a second ज सब्सक्राइबर के बेल आइकन को जरूर प्रेस करें